अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अब आपको कोई भी नहीं रोक सकता बिना परमिशन कफाला लेने से। और रही बात हिसाब की, तो हिसाब मैं गारंटी के साथ आपको बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट हिसाब भी मिलेगा, कम्पनी आपका एक रुपया भी नहीं खा सकती। आप लोगों का बहुत सारे का ऐसा सवाल भी आता था कि भाई मेरा जो है पाँच दस साल हो चुका है और मैं चाहता हूँ कफाला लेना, मेरा जबकि कॉन्ट्रैक्ट भी ख़त्म होने वाला है और इकामा भी एक्सपायर है, बट मुझे डर है कि कहीं मैं कफाला लूँ तो मेरा हिसाब न कम्पनी रख ले, मुझ पर कोई एक्शन ना ले ले। तो इसी के हवाले से इस वीडियो में पूरा डिटेल में आपको बताऊंगा। इसके हवाले से एक article है अट्ठासी, उसमें क्या कहा गया है और उसको एक्सप्लेन करते हुए आप कैसे लीगल तरीके से कफाला ले सकते हो और आप अपना हिसाब हंड्रेड परसेंट एक से दो हफ्ते के अंदर में आपके अकाउंट में आएगा, कैसे आएगा सब कुछ इस वीडियो में पूरा प्रोसेस बताऊंगा। तो बहुत सारे लोग ऐसे होते थे भाई, बोलते हैं कि मैं तो अभी पाँच दस साल से हूँ कंपनी में, दो साल तीन साल चार साल हो गया है और मैं अब चाहता हूँ कफाला लेना, बट मैं ले नहीं पा रहा हूँ क्योंकि मुझे डर ये है कि मेरा कंपनी जो है हिसाब रख लेगी, हिसाब नहीं देगी। और बहुत सारे लोग तो ये बोलते हैं इकामा एक्सपायर होते हुए भी कि मैं इसलिए नहीं ले रहा हूँ कफाला क्योंकि मैं दस साल से हूँ कंपनी में और मेरा इतना ज़्यादा बोनस बनेगा, अगर मैं इस कंडीशन में कफाला लेता हूँ तो कंपनी मेरा हिसाब नहीं देगी। तो सब कुछ आपको मिलेगा, बस आराम से आप इस वीडियो को देखो। देखो क्या है, अभी जो है आपको कफाला लेना है तो क्या लेने का जो है तरीका क्या है, आपको article इक्यासी के हिसाब से कफाला लेना है, उसी हिसाब से आपको टर्मिनेट करना है कॉन्ट्रैक्ट, या फिर आपका इकामा एक्सपायर है तो ऐसे कंडीशन में आपको जो है कफाला लेना है, ठीक है। इकामा अगर एक्सपायर होता है आपका पाँच साल दस साल जितना भी साल, दो साल चार साल जितना साल भी आप अपनी कंपनी के साथ हो, आप आराम से आज इकामा एक्सपायर होता है कल जाके आप अपना क्यूआ पे रिक्वेस्ट मंगवाओ और किसी से कोई इजाज़त की ज़रूरत नहीं, किसी का कोई परमिशन की भी ज़रूरत नहीं है, आपका कफाला जो है डायरेक्ट ही हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया। पहले तो बता दे रहा हूँ कफाला हो जाएगा आपका, अगर कितने भी साल का कॉन्ट्रैक्ट हो, पाँच दस साल से काम कर रहे हो, अगर इकामा एक्सपायर होता है आपका कफाला हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। तो अगर आपका इकामा एक्सपायर नहीं भी है बट आपका कॉन्ट्रैक्ट आने वाले टाइम में एक्सपायर हो रहा है, एक एक महीना दो महीना तीन महीना चार महीना में, तो बस आपको article इक्यासी के हिसाब से कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कर देना है, जो मैंने ऑलरेडी बताया है वो वीडियो आप लोग देख लो, अगर नहीं देखे हो तो बताया है उसमें कि आपको कैसे टर्मिनेट करना है, कितना दिन पहले करना है, तो वही आपको काम करना है, टर्मिनेट कर देना आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ही आप टर्मिनेट करोगे उसके बाद जो है आप अपना कफाले के लिए रिक्वेस्ट मंगवाओ, अपना कफाला कंप्लीट करो, नोटिस पीरियड चलेगा, उसके बाद आपका कफाला हो जाएगा। अब बात आती है कि आपको हिसाब कैसे लेना है और कहाँ से लेना है। तो देखो article 88 में लिखा हुआ है, जैसे ही आपका कफ़ील अगर आपको जो बोलता है, बहुत सारी कम्पनी बोलती है भाई अब मेरे पास काम ख़त्म हो गया, आप चाहो तो अपना दूसरे जगह काम ढूंढ सकते हो, और बहुत सारी तो आपको फाइनल एग्जिट भेज देती है, बट बहुत सारी अच्छी भी कम्पनी होती है जो बोलती है आप अपना जो है काम ढूंढ लो कहीं और आप अपना कफाला ले लो। तो ऐसे कंडीशन में अगर आप कफाला लेते हो तो यहाँ पे जो है कम्पनी को कम्पनी को क्या है, एक हफ्ते के अंदर में आपका हिसाब दे देना है, पूरा क्लियर कर देना है। जैसे ही आपका सब कुछ कम्पनी से ख़त्म, वास्ता ख़त्म, उसके बाद एक हफ्ते के अंदर में हिसाब दे देना है, ठीक है। अगर आप अपनी मर्ज़ी से कफ़ाला ले रहे हो, जैसे आपको चाहिए कफ़ाला आप ले रहे हो, कम्पनी नहीं बोल रही है, तो आपकी कम्पनी को ये है कि यहाँ पे उसको दो हफ्ते का टाइम दिया जाता है, ठीक है। दो हफ्ते के अंदर में आपके हिसाब को उसको क्लियर करना है, ठीक है। दो हफ्ते में आपको पूरा फुल पैसा जो भी हिसाब आपका बनता है वो सारा आपके बैंक अकाउंट में आना चाहिए। चलो अब बात करते हैं, अगर नहीं देती है कंपनी तो आपको क्या करना है। कुछ भी नहीं करना है, एकदम सिंपल स्टेप, आपको कंपनी पे केस करना है। बट आप लोग बोलोगे भाई मैं केस कैसे करूँगा, मैं तो कभी काम कहीं और करता था, मक्का में करता था, मदीना में करता था, अभी मैं रियाद में हूँ, जद्दा में हूँ, दूसरी जगह हूँ, आपका दूसरी दूसरी जगह हो सकते हो। तो अभी केस के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है भाई, सब कुछ ऑनलाइन होता है, आपको ऑनलाइन केस करना है, ऑनलाइन ही, कोई दिक्कत नहीं है। ऑनलाइन केस करोगे आपको डेट भी दी जाएगी ऑनलाइन मीटिंग की, आपको वो मीटिंग अटेंड करना है और अटेंड करने के बाद आपको बताना है वहाँ पे, जैसे ही आपका कोर्ट की केस की हियरिंग शुरू हो वहीं पे आपको बता देना है आपका जो भी कंडीशन था, जैसे जैसे आपने कफाला लिया, सिंपल सी बात बोलना है, आपको कुछ भी नहीं बोलना, बोलना है आर्टिकल 81 के तहत मैंने कफाला लिया है, इसकी इसी को फॉलो करते हुए कफाला लिया है। उसके बाद आपसे ज़्यादा कुछ सवाल भी नहीं पूछा जाएगा, आपको यही जवाब देना है। उसके बाद जो है जैसे ही आप केस करोगे, पहले तो आप बोलो कंपनी को, एक दो बार बोल के देख लो कि मैं केस करने वाला हूँ, क्या आप मेरा हिसाब दे रहे हो नहीं दे रहे हो। नहीं देता है कोई दिक्कत नहीं है, कहीं जाने की कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट केस करना है आपको। केस करो, अगर नज़दीक में जाके केस करो, ऑनलाइन होता है सब कुछ, वैसे भी आपकी हियरिंग ऑनलाइन ही होगी, दोनों जुड़ेगा और दोनों से पूछा जाएगा क्या रीज़न है क्या नहीं है। आपको बोलना है आर्टिकल 81 के के तहत मैंने जो है कंपनी छोड़ी है, जैसे दूसरी कंपनी में गया हूँ और मुझे हिसाब नहीं दे रही, मेरा इतने साल का हिसाब पेंडिंग है। तुरंत ही आपको वो कंपनी जो है हिसाब तुरंत में देगी, कोई नहीं रोकेगा। तो हिसाब आपको ऐसे क्लेम करना और डरने की कोई ज़रूरत नहीं है कि केस करूँगा तो हिसाब नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोगों का हिसाब मिला है और केस करना ही पड़ता है बहुत, क्योंकि आपकी कंपनी चाहती नहीं आप जाओ, और जाते हो तो वो सोचती है अरे बंदा कहीं नहीं कुछ बोलेगा तो मेरे पास हिसाब बच जाएगा। कुछ बहुत सारे लोग होते हैं नहीं भी बोलते हैं, बट आपको चुप नहीं रहना, आपको बोलना है और हिसाब ले लेना है। तो अगर ये वीडियो पसंद आई हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो आप इस वीडियो को लाइक करो, यहाँ तक देख रहे हो सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching, see you in next video.